नमस्कार विद्ध्यारतियों कैसे हैं आप सभी पाथ आईएस एकाडमी के इस यूट्यूब चैनल में मैं गिरिश्कुमार साहू फैकल्टी आप सभी का स्वागत करता हूं जैसा कि आप सभी इन दिनों मेंस की तैयारी में लगे हुए हैं और मुख्य परिश्चा 2023 जो है वो अब और नजदीक आने वाली है यह जो पाथ आईस एकाडमी का ओनलन प्लेटफॉर्म है वो आप सभी के लिए एक सिरीज लेकर आया है और जिस सिरीज में हम मेंस की जो टेस्ट सिरीज 2023 पाथ आईस एकाडमी के कैंपस में ओर्गनाईज हो रही है और हर वर्ष यह आपके लिए संचालित की जाती है हमारे इंस्टिट्यूट के द्वारा और इस वर्ष हम इस मेंस टेस्ट सिरीज के विभिन जितने भी पेपर्स हम ले रहे हैं उन सभी पेपर्स के सब्जेक्ट वाइस एक्स्प्लेनेशन भी इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी तक पहुंचा रहे हैं आई होब कि अधर जितने भी सब्जेक्ट के वीडियो लेक्टर्स जो हैं यहां पर प्लेटफॉर्म में उपलब्द हो चुके हैं वो आप लोगों ने देख लिया होगा नहीं देखा है तो ज़रूर उसको देखिएगा और अपनी तयारी को मजबूत करते चलिए क्या आपके प्लस पॉइंट्स हैं और क्या कमी रह जा रही है उस पर ध्यान देते हुए और अच्छे से प्रैक्टिस करिए और मुख्य परिच्छा में अच्छा पर्फॉर्म करने का प्रयास करिए ठीक जो लोग इस वर्स मेंस नहीं दे रहे हैं वो भी इस वीडियो को जरूर देखें और मैं आपको ये भी बता दूँ अगर आपको नहीं पता है तो कि सब्जेक्ट वाइस ये जो वीडियो सीरीज चल रही है मेंस के एक्स्प्रैनेक्शन पार्ट की वो आपका हिंदी माध्यम और इंग्लिश मेडियम दोनों के लिए सेपरेट आ रही है तो इसमें आप जरूर जाईए और इस यूट्यूब चनल में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको वीडियो लिंक मिल जाएगा और उसमें जाकर क्या आप देख सकते हैं नहीं तो फिर आप इस यूट्यूब चनल में आएं और प्ले लिस्ट में चले जाईएगा MTS Explanation 2023 मेंस की टेस्ट स्रीज जिसको हम शॉट में MTS कह रहे हैं उसमें आप आईएगा और जरूर इस वीडियो को अब देखिए आज के इस वीडियो लेक्चर में हम क्या कवर करने वाले हैं ये मैं आपको जल्दी से बता लिता हूँ देखिए आज हम टेस्ट नंबर सेवन के बारे में बात करने वाले हैं जो आपका 16 मार्च को और्गनाइज हुआ था और इस जो टेस्ट नंबर सेवन हैं इसमें आपका जो सब्जेक्ट था तीन महतुपुन सब्जेक्ट से जिसमें से 36 गड़ के जो एकोनॉमी है 36 गड़ पेपर में कौन-कौन से questions पूछे गए थे उस पर हम चर्चा करेंगे कितने marks के पूछे गए थे कौन से प्रश्न है उसके अलावा फिर जो already registered students हैं विद्यारती हैं उनके answer sheet को हम थोड़ा सा study करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से उन्होंने लिखा है और उसमें कितने marks उनको मिले हैं और क्यों उनके नंबर कट गए है निगेटिव मार्किंग कहां पर हुई है फिर साथी साथ हम जो है model answer देखेंगे जिसमें हम content पर बात करेंगे कि इस प्रश्न का उत्तर हमें किस प्रेकार से क्या लिखना चाहिए था और क्या बहतर एक उत्तर हो सकता है जि कि अगर आपने path ice academy के cgpsc mains test series 2023 को जोइन नहीं किया है तो अभी भी आप जोइन कर सकते हैं और online और offline दोनों mode में यह उपलब्द है 24 फरवरी से स्टार्ट हुआ है 16 माई तक यह चलने वाला है और तीन अलग-अलग rounds है यहां पर round 1, round 2, round 3, total 28 जो test है वो इसमें लिया हैं ओके लेकिन यदि आप अभी registration करवाते हो तो भी आपको round 1 के papers जो है PDF form में available करा दिये जाते हैं ताकि आप स्वैम से उसकी तयारी करें और answer जो है लिक करके आप हमसे check भी करवा सकते हो ओके वहीं round 2, round 3 यह भी आपका अभी आने आगे जो है आने वाला है तो कुल मिला क आपके मान के चलिए कि यह आप individual round wise register करते हो तो भी आपके पास option available है और नहीं तो पूरा आपको चाहिए तो एक साथ आप जो है registration करवा सकते हो पूरे main stage series के लिए ओके तो बाकी details के लिए आप दिये गए details पर contact पर जो है जाए और call करे हमें और या फिर विजिट कर सकते है जो आपका path IS Academy का जो offline campus है रायपूर civil lines में वहाँ पर आपको जरुरी सुचना मिल जाएगी चलिए तो इस test number 7 में हमारे पास तीन विशय थे जिनसे प्रश्न पूछे गए थे एक भारती अर्थे वबस्ता दूसरा 36 गड़ की अर्थे वबस्ता और तीसरी आपकी 36 गड़ी जो economics है यानि कि 36 गड़ की अर्थे वबस्ता वो हम लोग देखने वाले हैं और इस पर हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम बात करते देखिए कुल जो है प्रश्न यहाँ पर उन्चास प्रश्न थे इन तीनों विश्यों से संबंधित और तीन घंटे का समय जैसा कि हमार प्रश्न पूछे गया थे यदि हम देखें तो सबसे पहला जो आपका पैटर्न आता है वो आपका खंड एक जो है section 1 यानि कि दो अंकों का जो की 30 शब्दों का लिखना है इसमें आपको उत्तर ठीक है कौन-कौन से प्रश्न है तो टोटल दो अंकों के यहाँ पर 6 प्रश पनी लिखिए दूसरा प्रश्न है सहकारिता से आप क्या समझते हैं तीसरा प्रश्न है महिला सशक्ती करण से आप क्या समझते हैं बहुत important प्रश्न है वहीं पर अनसुचित जनजाती के समाजीक पिछड़ापन को अप्यक्त करने वाले प्रमुक संकेत कौन-कौन से हैं य कितने प्रश्न यहां पर पूछे गए थे दो अंकों के अब आजाते हैं चार अंकों के प्रश्न में तो चार अंकों के भी हमारे पास कुल मिला करके चार प्रश्न है जो की 16 मार्क्स के यहां पर आ गए हैं तो देखें इसमें कौन-कौन से प्रश्न है पहला है मुक्यमंत इगर बजट तोयर्ट चौबिस पच्चीस के अनुसार राज की आर्थिक इस्थिती का आकलन कीजिए और चार नंबर में आखरी प्रशन है प्रात्मिक क्रिशी साख समीती के प्रमुक उद्देश्यों पर प्रकाश डाली है ओके ये चार प्रशन आपके जो है फोर मार्क्स में यहाँ पर आए हैं है ना चले अगला प्रशन देखते हैं खंड करमांक तीन में का यानि की आठ अंकों का प्रशन है जो की सो शब्दों में उत्तर लिखने की जो है पर्मिशन देता है ओके तो प्रशन करमांक 11 यहाँ पर है बाल सरम से प्रभावित बच्चों के राज्य में लिंगा नूपात के जिलेवार वितरण को समझाईए तो आठ अंकों का यहाँ पर फिर से चार प्रशन आया है यानि कि ये 32 अंकों का ये प्रशन आपका पूछा गया है ठीक है खंड करमांक तीन से आकरी खंड देखें सेक्शन नमबर 5 है यानि की 15 अंकों का प्रशन है 175 शब्दों में आपको लिखना है प्रशन आया था कि महिलाओं के आर्थिक शसक्ति करण है ना महिलाओं के शसक्ति करण नहीं बलकि क्या पूछा जा रहा है महिलाओं के आर्थिक शसक्ति करण के लिए राज्य में किये जाने वाले प्रयासों का मुल्यांकन की तो यह रहे आपके इतने सारे प्रश्ण है ना तो कुल मिलाकर कि अदि आप देखें तो यह आपका 12 नंबर का प्रश्ण आया था 16 का 32 का और फिर यह आपका 15 का याने कि यह आपका जो है 75 मार्क्स का प्रश्ण इस भाग दो के इस 36 गड़ के अर्थवरस्ता विशय से बहावना बनती है कि आपको मुख्य परिच्छा 23 के प्रश्ण पत्र में जरूर मिलने वाला है तो तयार कर लें इसको चड़िए अब आगे हम लोग देखते हैं चर्चा करते हैं एक दो हम लोग आंसर शीट लेंगे अलग अलग जो रडिस्टर इस्ट्रेंट से उनकी पर हम लोग लेते हैं और महतारी बंदन योजना यह जो दो मांक्स का यहां पर क्वेश्चन हम उनों खंड सेक्षन नंबर वन से हम देख रहे हैं उसमें क्या इन्होंने लिखा है महिला शक्तिकरण हेतु राज्य सरकार द्वारा प्रतिमाह एक हजार रूपए डीबीटी के द्वारा महिलाओं को दिया जा रहा है योग्यता अठारह वर्ष शे अधिक विवाहित विध्वा परित्यक्ता जो अन्य किसी मान देये का लाव नहीं ले रहे हैं बारा हज्यार प्रतिवर्ष दस मार्च को पहली माह की राशी हस्तांतरित की गई ओके इस प्रशन का उत् के बारे में आए तो एक तो यह होता है कि योजना का प्रारंभ होई है यह कहा से विष्णों ही कोती है तो यहां पर हमारे पास सिथान और तीथी दोनों आ जाता है प्रारंभ के बारे में फिर प्रमुख जो चीज है वो ये है कि जो योजना है उसका उद्देश क्या है कभी-कभी प्रशन में सीधे तोर पे पूछ देता है कि इस योजना का उद्देश बताईए नहीं पूछा है तो केवल जनरल कोशन पूछा जैसे यहां पर की संक्षित ट्रिपणी कीजिए त फिर प्रमुख पहलू आता है कि योजना में क्या प्रमुख प्रावधान हैं ओके सरकार ने इस योजना के तहत क्या निश्य किया है कि क्या दिया जाएगा कितने का प्रावधान होगा जिसे यहां पर ही होते हैं तो पात्रतम बताना होगा कि महिला वर्ग की स्थिति क्या है ठीक है जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है कि जो विवाहित है ना महिला है ठारा वर्ष से ऊपर और विद्वा महिला है परितक्ता महिला है ठीक तो उनके लिए ही यह वही मतलब की पात्र होंगे कि उनक कि वरतमान इस्थिती के आधार पर लेटेस्ट आकड़े बगरा या कुछ जो है आपका पॉइंट जो मुख्य बिंदु विद्गुल आपका लेटेस्ट में जैसे मालीजए योजना जो है दो साल पहले चालू हुई है लेकिन आप ही वरतमान में क्या है उसकी स्थिति क्या है कितने लाभार्थी है अब तक या कितनों को इससे हित ले चुके हैं या लाभ ले चुके हैं तो इस प्रकार से यहां से आमको प्रश्ण लिखना होता है ठीक है उत्तर लिखना होता है चलिए तो इसको ध्यान में रखते हुए अगर आप देखें तो य इन्होंने लिखा है अंग्रेजी में तो इंग्लिश वर्ड का यूज इन्होंने किया है जो कि हिंदी भाषा का हिंदी माध्यम में यह उत्तर लिखना था इनको ठीक तो हमको कोसिस करनी होती है कि इस प्रकार से हम ऐसी गलती ना करें क्योंकि ऐसा जो है प्यस्च के गैडला भी कि है तो इसी चीज को आप क्या कर सकते हैं तो अगर ईसका ही बिलकुल भी नहीं मालम है तो एसा लिए या फ्रफर आप लिख सकते हैं प्रत्यक्षप लाभ Java सतांतरन इसका जो है आपको लगता है तो आप बिल्कुल उससी को करना है ठीक है यह ने होना चाहिए कि या एक आपको पता होते हुए भी आप इनने इसको dbt sort में निप्टा दिया कि भाई ये तो आपका जल्दी में हो जाएगा ठीक है तो वैसा आपको नहीं करना है चलिए तो यहां तक मेरे ख्याल से आपको बाते समझ में आये होगी कि किस प्रकार से इसका उत्तर हमें लिखा जा आप क्या समझते हैं यहाँ पारसपरिक सहयोग पर अधारित बैंकिंग संस्था और सहकारी संस्था को संगठित कर उनका विकास करना है तथा कमज़़वर्गों के स्थोशन को रोगने और समाजिक और आर्थिक विकास को निश्चित कर सके ओके चलिए तो एक थोड़ा सा प्त्र हम लोग लेते हैं उत्तर-फट्र जिसमें फिर से इन्होंने क्या लिखाए देखते हैं प्रदेश की नवीन योजना ओके बहुत अच्छा एकदम से मतलब एक नवीनMA, योजना है इनोने जो लिखा है तो आई है ग Vander aadatta गरम अभी ओख आपका ये योजना आई है ऐसा वाला ठीक चलो तो प्रदेश की नवीन योजना महतारी बंदन योजना में तीन हजार करोड रूपए का प्रावधान बजट में किया गया है इसके तहत महिलाओं को प्रतिमाहे एक हजार रूपए प्रतिवर्ष की दर से यहां पर सौट में ने चोटा सा लिग दिया है 12,000 रूपए ओके देने का प्रावधान है महिलाये शादी सुदा हो परित्यक्ता या आसाहय तथा आजीविका का स्रोत ना होने पर उनको स्वास्थ्य पोशनेमुम आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश से मार्च 24 में लागू किया गया जिसकी प्रत्रम किस्त 8 मार्च 24 मे इसके खाते में भुकतान किय गई चलिए गई एक में 8 मार्च लिखाए एक में 10 मार्च लिखाए है है वो देखलेंगी जड़ा अब देखी है तो यहां पर इंहोंने जो लिखा एक चीज़ जो अवाइट की जा सकती थी ये व्यक्ति को तरह हो सकती है जैसे कि इन्हों ने एक बार लिखा परदेश की नभीन योजना अब ये जो इन्हों ने लिखा है इसी महतारी वंदन योजना को ही तो इसारा कर रहा है कोई कि प्रष्ण तो यही पुछा हुआ है तो भई ये अलग से और यहां पर इसको लिखने की ज़ुरत नहीं थी है ना इसको टाला जा सकता था ना लिखे तो बहतर है मतलब कहने का यह है ध्यान रखें कि प्रश्ण में जो लिखा है वही उत्तर तो आपको लिखना है तो प्रश्ण को वापस आप रिपीट मत करिए जब आप उत्तर लिखना का प्रावधान किया गया है फिर उसके बाद फिर इन सी जो को इन्होंने जो प्रावधान है पातरता है वो सब कुछ और उद्देश यह सब कुछ इसमें यहां पर हमें उत्तर में दिख रहा है फोड़ी बहुत हम मान के चलते हैं कि हमेशा एक सुधार के गुंजाईस होती है और उस वजह से कहीं न कहीं को दो में से कुछ मार्क्स कट करके इनको दिया गया है क्योंकि यह राउंड वन का पेपर है ठीक है और राउंड टू में जसे जाते हैं तो चेकिंग उसी साब से ह कि जाती है उसके वाद धamation सкой है क्या समझते हैं से ताथपर ये साथ मिलकर कारे करने से और इसके उधारान के तौर पर हम सहकारी उद्योग अमूल एंवन स्वैकार सवशा समोह के विभिन गयार सरकारी संस्थानों को ले सकते हैं यहां पर देखें उने इत उधारान के तो करिता का एक उधारण है ओके यह इन्होंने उत्तर लिखाए चलिए एक मॉडर आंसर हम लेने का प्रयास करते हैं कि किस प्रकार से यहां पर और उच्छा उच्छा उत्तर दिया जा सकता है तो देखें यह आपका दो माक्स का जो है उत्तर योजना के बारे में तो प्रमो खुरूप से आप बिल्कुल यह कहूंगा कि आप बिल्कुल तयार कर लिजिए क्योंकि यहां से कॉश्चन तो आ नहीं है इस बार आप मानके चलिए ठीक है तो महतारी वंजना के तहत महिला आ नहीं था फिर आपका प्रदान करेगी जो किसके लिए है तो यह आपने यहां पर लिख दिया कि भई विद्वा और विवाहित और आर्थिक रूप से कमजोर प्रिष्ट भूमी से आती हैं उनके लिए है राज्जी की महिलाओं को आत्मनिर भर बनाने के लिए इस वोजना के लिए 3000 करोड़ रुपए का प्रवधान किया गया है चले तो यह इस प्रकार से इसका उत्तर हमने लिखने का प्रयास किया अंग्रे जी में भी यहां पर लिखा हुआ है लेकिन यह आपका एक अलग वीडियो लेक्चर की माध्यम से आपको पूरा इंगलिश में बताया जाएगा सहकारिता सहकारिता वास्तों में लोक तांत्रिक साधन का ऐसा प्रारूप है जो पारस्परिक सहायता पर आधारित बैंकिंग संस्थाओं और सहकारी संस्थाओं को संगठित कर उनका संस्थागत विकास करता है प्रदेश के किसानों कारीगरों और जो बुनकर है मचवारे हैं दुग दूद पादक है अनुसुचित जाती और जन जाती अनुविश्रा वर्ग महिलाओं या अन्य कमज़र वर्गों के व्यक्तियों की सहयता के सहकारी मार्ग दरशक के रूप में कारे करने का है ताकि उनकी जो समाजिक और आर्थि प्रगती हो सके या सुनि जो आपका कॉन को से सथां के साथ मिल के काम करता है फिर यह परटिक फिर किस वर्ग के से लिए लाभ के लिए काम कर रहा है है यह आपको जो हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह पूरा स्पेसिफाइ लिखेंगे इस प्रकार से चीजे उसमें होनी चाहिए पैटन को ध्यान रखिएगा ज़री नहीं कि जैसा यहां पर लिखा है वैसा यह आप लिख सकें या फिर आप लिखें एक प्रारूप को समझेंगे कि किस पैटन में लिखा है और क्या लिखा हुआ है और इसके अधार पर अपने शब्दों में इसका उत्तर लिखने का प्रयास करिए ओके चलिए अब चाहें तो स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं और फिर देखें अब यह दो मार्क्स के प्रश्ण हम लोगों डिसकस कर लिए हैं अब चार मार्क्स के जो प्रश्ण आये हैं है उस पर हम चर्च करते हैं ठीक आपको बस समस्ते चलना है कि कित्य मार्क्स के क्वेश्ण है और उसमें किस परिकार से लिखा गया है और थोड़ा सब प्रश्ण के अधार पर कंटेंट पर ध्यान रखिएगा ओके देखें चार अंकों के प्रश्ण में पहला प्रश्ण है मुख्यमंत्री कन्य विवाह योजना के बारे में आप क्या जानते हैं तो देखिए फिर से वही योजना के बारे में है तो और पुरी तरह से प्रश्ण पूछा हुआ है कि आप क्या जानते हैं मतलब जो भी जानत से अधिक कन्याओं. अधिक्तम दो. बहुत बढ़िया. को राज सरकार द्वारा विवाह संपन्न कराया जाता है. ठीक है. फिर राज सरकार द्वारा 50000 रुपए पर्दान की जाती है ताकि परिवार विवाह संपन करा सके लाभ समाजिक प्रक्रिया निरंतर चलती है वैवाहिक करेकरम है तू परिवार को मानसिक प्रतरणना से मुक्ति मिलती है बहुत बड़िया महिला शशक्तिकरण ये भी एक अच्छा पॉइंट इन्होंने लिखा इस योजना द्वारा भी देखेंगे हम लोग डिस्कुसन करेंगे चार में इनको तीन मार्क्स मिले हैं कहां पर जो चीजे हैं वो सुधारी जा सकती हैं पहला चीज ये कि ये जो आंसर नों ने लिखा है इसमें इस परश्ट रूप से ये चीज हमको समझ में आजाती है कि इनके पास बहुत जादा जो है है ना कंटेंट नहीं था और मेभी इस वज़ा से इन्होंने थोड़ा सा इस पेस छोड़ा और इसको लिखा देखें चार मार्क्स का प्रश्ण है तो मुझे नहीं लगता है कि कंटेंट यहां पे जादा था मतलब कम था कंटेंट इसमें और है बिल्कुल है और ये लिखा दा सकता था लेकिन इनका लिखने का जो तरीका उससे समझ में आ गया है कि इनके पास कंटेंट जो है कम रहा होगा और इसी वज़ा से जैसे कि इन्होंने पैगराफ चेंज कर दिया एक बार फिर से लिखा है इस चीज को एक बार में लिखा जा सकता था एक ही जगा पर लेकिन ठीक है बाकी पॉइंट इसके इनके काफी अच्छे है और ये बढ़िया है समाजिक प्रक्रियाद चलती रहती है वेवाही करेकर परिवार को मानसिक प्रतारना से बचाती है और महिला ससकती करन ये एक अच्छा पॉइंट इन्होंने लिखा है जिस वज़ा से इनको चार में तीन मार्क्स मिले है चलिए तो एक ये प्रश्ण आपका हो जाता है उसके बाब फिर देखिए दूसरा एक उत्तर पत्र लेते हैं इनका क्या कहना है इन्होंने क्या लिखा है इनको 2.5 मार्क्स मेले है देखते हैं इनका अगर आप देखेंगे तो पहले के हिसाब से वैसा नहीं है कि इन्होंने जगाज बहुत ज़ाए चोड़ा हो पुरा लिखा है और काफी अच्छा लिखा ठीक है ना एक फ्लो इसमें नजर आता है कि किस प्रकार से लिखा गया है और उन्होंने कंटेंट दिया है ऐसा हमको पता चल रहा है इस योजना की सुरुवात बजर 5-6 में की गई थी चलिए बहुत अच्छा जैसा कि मैंने अभी प्रश्ण पत्र में जब डिस्कुर्शन किया था तो मैंने आपको बताया था कि योजना के बारे में है तो कप रारंभ हुआ यह आपको बताना चाहिए फिर देखे इन्होंने उद्देश लिखा है प्रदेश में गरीबी रेका से नीचे जीवन यापन की जो है कर करने व यह है कि जो है दो यह तेइस चोविस प्रदान की जाएगी आठ जार रुपए ठीक जिसमें से आर्तिक सहायता समागरी 21,000 रुपए ओके यह 21,000 रुपए 6,000 रुपए का स्रिंगार 15,000 रुपए का जो है उपहार सरूप होगा बैंक ड्राफ्ट के रुपए 21,000 आयोजन तो कुल जो है आपका 50,000 रुपए दिया राता है और किस रुप में दिया राता है वो भी इन्होंने लिख दिया है और गरीब परिवार को कर्ण्याम के विवाह की चिंता नहीं रहती साथ ही शासन के सहयोग से उचित विवस्था हो जाती है 23-24 में सितंबर 23 तक का इन्होंने अपडेट वाला एक डेटा भी लिखा हुआ है लेटेस्ट डेटा इन्होंने यहाँ पर लिखा है तो यह एक काफी अच्छी चीज़ है कि वरतमान इस्थिति का भी इन्होंने यहाँ पर बता दिया है तो एक complete answer मुझे दिख रहा है ठीक तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से यह उत्तर लिखा हुआ है इवर आप पढ़ लीजेगा तो content जो है वह आपको मिली जाना है content में आपको ध्यान दखना है कि जब भी योजना के बारे में पूछ रहा है तो आपको वही करनी है प्रारंब देन उसका प्रावधान उस यह उत्तर जो है लिख सकते हैं चलिए तो यह हो गया कि आपका चार अंको का एक प्रश्ण जिसको हमें डिसकस किया कि किस प्रकार से आप लिखा जाना चाहिए अब बात करते हैं आठ अंको के प्रश्ण के बारे में देखें आठ अंको का प्रश्ण पहला प्रश्ण बाल श्रम अधिकार संदक्षन आयोकी सिफारिस की गठन की टास्क फोर्स से ये कलेक्टर्स की अधिक्षता में कारे करेंगे ये लोगों को बाल मजदूरी रोकने के लिए जागरूप करेंगे विशेस कारे सालाएं चलाएंगे नुकर नाटक एवंस्वयम साहता समूत था एंज बच्चों को रखने उनके पढ़ने लिखने खान पान की जिम्यदारी यह टास्क फोर्स विभिन आवश्यक समीतियों के मदस्य करेंगे राज्य के साथ जिलों में जोकी क्रमसा सरगुजा पूरबार रायगण विलासपूर रायपूर दुर्ग और राजनन गाउं में जो काफी अच्छा एक आंसर ने लिखा है आठ मार्क्स में इनको तीन मार्क्स यहां पर दिये गए हैं ओके देखिएगा इस पर हम लोग बात कर लेते हैं तो देखें बाल सरम से प्रभावीत बच्चों के लिए राज्य सरकार दौरा किये गए विश्यस पहल कौन-कौन से है यह आपका देखिए पहल की बात हो रही है तो इस परिकार से आपको लिखना था एक जनरल आंसर नहीं देना है जो क्या-क्या योजनाय उनसे संबंधित या कुछ प्रयास जो सरकार के तरह किएगा वो उसके बारे में चर्चा करने के लिए बात यहां पर की जा रही है तो उमीद, उजियार, 36 बालकोश यह कुछ पॉइंट्स है जिसको यहां पर डिसकस किया गया है कि उनसे संबंधित क्या-क्या चीजे हैं क्या-क्या चीजे यहां पर करी गई है प्रयास किया गया सरकार के द्वारा तो इस प्रकार से यह आप आंसर लिखेंगे तो आपको जो इस प्रकार से आप आंसर करते हो तो देखिए चार पॉइंट ही लिखा गया है लेकिन इस चार पॉइंट को पूरी तरह से विस्तार से यहां पर क्या किया गया है उसके बारे में बताया गया है तो यह पूरी व्याक्षा करता है यहां पर इस उत्तर के साथ यह पूरी तर लिखा है देखें महिलाओं के आर्थिक्ष्रसक्तिकरण के लिए राज्य में किया जाने वारे प्रयासों का मुल्यांकन कीजिए तो आर्थिक्ष्रसक्तिकरण की बात हो रही है आर्थिक्ष्रसक्तिकरण यानि कि आपको एकोनॉमिकली जाकरके इसका आंसर करना होगा सिक्षा है और सिक्षा ही आर्थिक श्रशक्तिक रण इसे तु आर्थिक स्रशक्तिक रण का आध्हार इस्तम्व सिक्षा है जो इनको आगे लिखना था उसको ध्यान देते हुए इन्होंने जो है एक भूमिका यहां पर बनाई है क्योंकि 15 अंको का प्रश्ण है और 15 अंको के प्रश्ण में आप जो है मुख्य रूप से तीन तरीके जो है तीन बिंदुवों को समाहित करते हैं अपने उत्तर में एक यह कि आप एक क्या करते हैं मुख्य रूप से एक भूमिका बनाते हैं उसके बाद फिर आप प्रमुक बिंदुवों को इस्थान देते हैं उस विश्य उस प्रश्ण से संबन्दित और उसके बाद फिर क्या करते हैं जो है उसका निसकर्स आप लिखते हैं इस तीन जो है पूरे उत्तर का 10 प्रतिशत होना चाहिए और यह आपका जो है 80 x 10 प्रतिशत होना चाहिए तो 10-10 इस रेशियो में आप इसका उत्तर लिखेंगे तो जैसे यहाँ इसे एक भूपी का बना दी गई उसके बाद फिर अगर आप देखें तो हेडिंग बना करके आगे इन्होंने लिखा है लैक महिला साक्षरता की इन्होंने बात कर दी फिर उसे संबंदित कौन कौन सी चीजे हैं तो सरस्वती साइकल योजना कस्तुरुबा गांधी आवास य अब दोखो यह जो सक्षरता जो इन्होंने लिखा है तो एकदम सीधे तोर पे तो यह आर्थिक ससक्तिकरण को नहीं जोड़ता लेकिन सिक्षा को जरूर जोड़ता है ठीक है और सिक्षा को एक माध्यम के रूप में फिर आर्थिक ससक्तिकरण से जोड़ देता है इस वज मैं आर्थिक साहथता स्वाहें के वह लिखा हुआ है क्यों को राज्य सरKार कुछ सेवाईं देती है ऊसमें इनको रखा जाता है और अगर ने अदिगए लिए जहां जो हर एक जीसे में आपकी होती है उन्हीं को मान के चलिये कि यह कार्य दिया जाता है तो यह अर्थी सश्क्तिक्रण का जरिया बन गया तो यह अच्छा लिखा हुआ है विहान योजना का मेंशन यहां पे कर रहे हैं तो राश्ट्री ग्रामिड आजिवी का मेंशन द्वारा जो है रोजगार है तो उचित कोशल विकास का प्रसिक्षन प्रदान करना ये बिहान योजना में नोंने लिखा है आंगानवाड़ी सहाई का है ना मितानिन ये सब महिलाओं के मांदे में बृद्धी की गई है चरिया अच्छी बात है फिर संस्थागत प्रसाव कराने पर मातरित स आयता है तुभी राश्री दी जाती ये बहुत अच्छी बात इसको भी इन्क्लूट किया है मंदरिगा के तहट भी बहुत अच्छी बात है ये मातरित आवकास पर भी अब राश्री प्रदान की जाती है तो महिला ससकती करण को और जोड़ दिया जा रहा है फिर इतना प्रारूप बिल्कुल सहीं फिट बैट रहा है ठीक है इसमें बुलेट पॉइंट पर भी लिखा है परेगर आफवाइस भी लिखा है सुरु में भूमिका बनाई है बाद में इसकर्स के तौर पे लिखा है तो ये complete एक आंसर यहां पर हमकों देखने को मिल रहा है ठीक है तो इसको ध्यान में रखेंगे चलिए इसका एक उत्तर हम लोग देख लेते हैं उत्तर क्या हो सकता है इसमें तो देखिएगा उनके आर्थिक गतिविधी के लिए वित्ति एवम आने सुझान उपलब्द कराने के उद्देशस से 36 महिला कोस का गठन सत्तिजगर सोसाइटी से रजिस्ट्री करन अधिनियम 1973-73 73 के तहट किया गया है ठीक है यह इन्होंने यहाँ पर लिखा है फिर महिला कोश के द्वारा क्या किया जाता है वह यहां पर बता दिया गया है कि आसान सड़तों पर रिन उपलब्द कराया जाता है ठीक है तो यह रहे हैं ठीक है उसके औप पिर अगर चलें तो तो यहां पर लिखने थे यह अपना उत्तर लिखने का प्रयास करें ठीक है स्वयम के शब्दों में इसका उत्तर लिखने का प्रयास करिएगा ओके है ना तो ये जो है आपका आज का सेशन हम लोग यहींद पर समाप्त कर रहे हैं 36 गड़ की अर्थे वस्ता इस विश्या पर आज हमने चर्चा की मेंस की टेस्ट सिरीज नंबर 7 के बारे में अगरे सेशन में हम लोग मेंस की और दूसरे टेस्ट सिरीज में कौन से सब्जेक्ट 36 गड़ इससे सम्मनित पूछे गए हैं प्रश्टम पूछे गए हैं उन पर हम लोग चर्चा करेंगे तब तक आप लोग जो है अपना ख्याल रखिये स्वस्थ रहिए और मेंस की तयारी काफी अच्छे से करते रहिए और जो भी मार्ग दर्शन आपको इस प्लेटफर्म के जरीए हम दे सकते हैं आपके लिए हमेसा सदैव समर्पित है थैंक्यू सो मच पाथ हाईस अक्याडमी के इस यूट्यूब चैनल पर आप जो हैं बने रहिएगा और इसको सब्सक्राइब कर लीजेगा ताकि टाइमली आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जो भी वीडियो एवलेबल यहाँ पर होता जाएगा ओके थैंक्यू सो मच